Hello students, good evening everyone. तो दोस्तों, आज की इस क्लास में, आज के इस छोटे से सेशन में हम जो सीखने जा रहे हैं, डेली लाइफ में यूज होने वाले 10 ऐसे वाक्य, 10 ऐसे सेंटेंस जो हम अपनी रोजमर्रा लाइफ में इस्तेमाल करते हैं और यकीन जानिए वो इतने ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं कि समटाइम्स हमें ये ही नहीं पता होता कि उन हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट किया जाता है। तो दोस्तों, समय ना बिताते हुए, न समय ना गवाते हुए बिताते हैं अपना समय इन सेंटेंसेस को सीखने के लिए। ठीक है, आइए। तो बेटे, सबसे पहला जो हमारे पास जो ये दो सेंटेंसेस हैं, कहते हैं कि तुम मेरा सच्चा प्यार हो। अब कहते हैं भाई सच्चा प्यार कैसा? कि सच्चा प्यार ऐसा जो झूठ ना बोले? नहीं, कहते तुम मेरा सच्चा प्यार हो, you are my platonic love. अब प्लेटोनिक लव क्या होता है? प्लेटोनिक लव होता है अनटचेबल। जो सच्चा प्यार होता है ना, वो फिजिकल नहीं होता, वो शारीरिक नहीं, मानसिक होता है, वो दिल से होता है, दिमाग से होता है, लेकिन शरीर से नहीं रहता। तो इसे कहते हैं सच्चा प्यार। तो तुम मेरा सच्चा प्यार हो, you are my platonic love. ठीक है, अगर आपके कहीं कोई व्यूज बनते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, तो जरूर बताइएगा। ठीक है, अब आगे एक और सेंटेंस है, और ये कहते हैं बहुत से वो लोग मिल जाते हैं, अरे बड़े लोग बड़ी बातें। कई बार हम किसी को कहते हैं, ओ भाई ये तो बड़े हो गए, भाई ये तो बड़े आदमी बन गए, बड़े लोग बड़ी बड़ी बातें। तो इस तरीके के सेंटेंस को हम क्या कहेंगे? कहते हैं कि बिग टॉय बिग बॉय, कि मतलब जब इंसान बड़ा हो जाता है तो उसके खिलौने भी बदल जाते हैं। जब इंसान बड़ा हो जाता है तो खिलौने भी बदल जाते हैं, उसका व्यवहार बदल जाता है, उसकी प्रायोरिटीज बदल जाती हैं, उसके फ्रेंड्स बदल जाते हैं, उसका सर्कल बदल जाता है। तो उसको हम कहते हैं बिग टॉय बिग बॉय। तो बेटा अगले दो सेंटेंसेस हैं। शांति से काम लो, कि जब कोई गुस्सा हो जाता है तो हम कहते हैं कि अरे बस भाई गदाधारी भीम, लड़की है तो लेडी भीम, शांति शांति, ओम शांति ओम। क्या कहता है? शांति से काम लो, मतलब गुस्सा मत करो, शांति से काम लो। प्ले it cool, कि मतलब ये जो सिचुएशन है इस सिचुएशन को खेलो, कूल, प्ले it cool मतलब बड़े शांति से खेलो सिचुएशन को, इस सिचुएशन के साथ लड़ो मत, खेलो, मतलब इसका आप इस तरह से इसको, इस सिचुएशन को ऐसे डील करो जैसे कि कोई बात ही नहीं है। तो शांति से काम लो तो क्या कहते हैं? Play it cool. Next, छोटा मुंह बड़ी बात। अब ऐसा नहीं कि कोई किसी का मुंह इतना सा है और वो बात कर रहा है कि मैं तो दस हजार किलोमीटर जाऊंगा, क्यों ले इतनी बड़ी बात कर रहा है, ये, ये इस तरीके की बात नहीं है।
कहने का मतलब वो क्या कहना चाहता है कि छोटा मुंह बड़ी बात, कहना वो ये चाहता है कि कोई इंसान जिसकी पोस्ट छोटी है लेकिन वो बात उस लेवल की कर रहा है जिस लेवल पर कोई ऑफिसर जाकर बात करता है। तो कई बार कि कोई क्लर्क अपने ऑफिसर को एडवाइस दे रहा है तो कहता है कि हुजूर छोटा मुंह बड़ी बात, what does it mean, कि मतलब कि जो मैं अब बोलने जा रहा हूं, जो मैं अब बोलने जा रहा हूं वो बात, वो बात आपके टक्कर की, आपके लेवल की, आपकी समस्या को सुलझाने के लिए कारगर है। तो उस सिचुएशन में हम यूज करते हैं छोटा मुंह बड़ी बात। तो कहता है स्मॉल विट्स, विट्स मतलब बुद्धिमत्ता। कहते हैं कि यार जो क्लर्क लेवल का इंसान है उसकी बुद्धि कितनी होगी, लेकिन उसके बावजूद ग्रेट बीस्ट, बीस्ट मतलब ऐसे तो जानवर होता है, लेकिन कहता है कि, <clears throat> कि किसी के शरीर के अंदर छोटी बुद्धि लेकिन एक बड़े जानवर को भी गिरा दे, तो ये उसी से बना छोटा मुंह बड़ी बात, small wits great beast. Done बेटे, बच्चों क्लियर हो गया होगा। अगला कहते हैं अरे यार खुलकर बात करो, यहां सभी अपने यार, क्या शर्माना, ढंग से बात करो, और डांस मस्ती करते हैं, सब अपने यहाँ, ऑल आर आवर्स। तो कहता है ऑल आर आवर्स कि सब के सब जो हैं हमारे हैं यहां पर, मतलब सब अपने हैं, कोई पराया नहीं है, सब अपने हैं। Just enjoy, speak whatever you want. तो नेक्स्ट, तुम मेरी जासूसी कर रहे हो, कहते हैं ना कि तुम मेरी जासूसी कर रहे हो। तो इस जासूसी कर रहे हो तो ये जो सेंटेंस है इसे क्या ट्रांसलेट करेंगे, you are spying on me, कि तुम मेरी जासूसी कर रहे हो, कि you are spying on me. जासूसी करना स्पाई, तो स्पाई नाउन भी होता है, स्पाई वर्ब भी होता है, यहां पर वो एज ए वर्ब यूज हुआ है, जासूस। स्पाई का मतलब जासूस होता है, ठीक है ना। तो ये नाउन भी है लेकिन यहां पे जासूसी करना एज ए वर्ब भी यूज हो रहा है, तो मेरी जासूसी कर रहे हो, ठीक है बच्चे। अगला <clears throat> बोलते ना बहुत सारे, यार मैं परेशान हो गया हूं। <clears throat> क्या कहते हैं हम जनरली इस तरह से सेंटेंस यूज कर लेते हैं, अरे यार मैं परेशान हो गया हूं। तो हम <clears throat> हमने बताया ना जासूसी करना कि किसी के पीछे किसी को लगा देना, जासूसी करना किसी के पीछे आ, किसी को लगा देना, ये पता करने के लिए कि वो क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, किसके साथ रह रहा है, किसके साथ उठ रहा है, किसके साथ बैठ रहा है। तो पीछे जो जासूस लगते हैं उसी को कहते हैं बेटा। तो I am pissed off, मैं परेशान हो गया हूं। तो बड़े ये, ये ऐसा वो वर्ड है जब इरिटेशन बोलते हैं, यार I am pissed off, परेशान होके बैठ गया हूं मैं इधर, परेशान हो गया हूं, I am pissed off.
तो ये उस इरिटेशन में बोले जाने वाला सेंटेंस है। तो कहता मेरा ऊपर तक पेट भर चुका है। अब कहते हैं यार मेरा यहां तक पेट भर गया भाई, अब नहीं खा सकता भाई, यहां तक पेट भर गया, यहां तक, अब बस की नहीं हो भाई, अब नहीं खा सकता मैं, यहां तक पेट भर गया। तो I am stuffed, no no more food, no more, not a bit, I am stuffed, मतलब with full of full of full of belly. अच्छा, एक बेली और एक स्टमक, स्टमक होता है, बाहरी पेट स्टमक और अंदरूनी पेट बेली कहा जाता है। ठीक है ना बेटा, क्लियर हो गया होगा। <clears throat> मेरा पेट ऊपर तक भर चुका है, मतलब पूरी तरह से मैं संतुष्ट हूं खाने में। अब होता ना ऐसे, यार मुझे तुरंत टॉयलेट जाना है, मुझे तुरंत शौचालय, कहते हैं यार जरा जोर से आ रही है, प्रेशर बन रहा है। अब शायद कोई ही दुनिया का ऐसा इंसान होगा जो रोजाना टॉयलेट ना जाता हो, हाँ, लेकिन ये सिचुएशन कभी कभी आती है कि बस अब तो जाना ही जाना है। तो देखो इसको कितनी तरीके से बोल सकते हैं। हम ऐसे कहते हैं I am bursting, भाई मैं तो फट जाऊंगा अभी, I am bursting, first मैं बस मैं कहता कि मैं फट जाऊंगा मैं अभी, I am bursting, मुझे तुरंत शौचालय जाना है। तो गॉट अ पूप, कहते क्या रही, I am just got a poop, means मैं फट जाऊंगा, मीन्स मुझे अभी टॉयलेट जाना है, मीन्स मेरा प्रेशर बन रहा है, मीन्स मेरा प्रेशर बन रहा है। अगला देखें, I need to go to, I need to go to toilet, यहां पे टू आएगा। I need to go to toilet quickly, कह रहा मुझे तुरंत ही टॉयलेट जाना है, मुझे तुरंत ही टॉयलेट जाना है। हम्म, अगला, मैं थककर चूर हो गया हूं। कितना इनफॉर्मल वर्ड है और कितना यूज में आने वाला वर्ड है कि मैं थककर चूर हो गया हूं, मतलब बहुत ही थकावट हो गया भाई मुझे अब। तो I am wrecked, I am wrecked, I am extremely tired, I am wrecked बोल दो, या फिर I am extremely tired, मैं बुरी तरह से थक चुका हूं। दोनों में से वही वही, मैं बुरी तरह से थक चुका हूं, मैं थक कर चूर हो गया हूं कि शरीर में इतनी सी भी जान नहीं है। तो दोस्तों ये मैंने कुछ ऐसे सेंटेंसेस दिए जो रोजाना लाइफ में इस्तेमाल होते हैं। उम्मीद कर रहा हूं सबको समझ में आ गए होंगे। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए see you, tata, bye bye.